नमस्कार दोस्तों, दिल्ली कैपिटल की जीत से बदल गया IPL 2024 का पूरा Points Table. कौन सी टीम को हुआ फायदा और कौन सी टीम को हुआ नुकसान, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। जी हां दोस्तों, हम आपको बता दें IPL 2024 का 26वां मुकाबला दिल्ली कैपिटल और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच लखनऊ के इकाना क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया, जिस मुकाबले में लखनऊ सुपर जायंट्स के कप्तान के राहुल ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया। दोस्तों, के राहुल के उनतालीस और आयुष बदोनी के 55 रनों की बदौलत लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम ने निर्धारित 20 ओवरों में एक सौ सड़सठ रन बनाए और दिल्ली कैपिटल को जीत के लिए एक सौ अड़सठ रनों का टारगेट दिया। दिल्ली कैपिटल की टीम ने पृथ्वी शाह, जैक और ऋषभ पंत की शानदार बल्लेबाजी के दम पर दिल्ली कैपिटल ने मुकाबले को अपने नाम कर लिया। दोस्तों, अगर आप भी के राहुल के सच्चे वाले फैन हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। दोस्तों, आपके एक सब्सक्राइब से आपका कुछ नहीं जाएगा, लेकिन हमें मोटिवेशन मिलता है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, आज की इस शानदार वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, IPL 2024 के Points Table में दसवें नंबर की टीम की बात करें तो फाफ डु प्लेसिस की कप्तानी वाली रॉयल चैलेंजर बेंगलुरु का नाम आता है। IPL 2024 में अभी तक RCB ने कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से एक मुकाबले में जीत मिली है, उसे पांच मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है और Points Table में उसके दो अंक हैं। उसका नेट रन रेट माइनस एक दशमलव एक दो चार का है। RCB को सुपर फोर में क्वालिफाई करने के लिए अपने बचे हुए सारे मुकाबले जीतने होंगे, तभी वह सुपर फोर के लिए क्वालिफाई कर पाएगी, नहीं तो IPL 2024 में पूरी तरह से बाहर हो जाएगी। IPL 2024 के Points Table में नौवें नंबर की बात की जाए तो नौवें नंबर पर दिल्ली कैपिटल का नाम आता है। दिल्ली कैपिटल ने IPL 2024 में अभी तक कुल छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से दो मुकाबलों में उसे जीत मिली है, जबकि चार मुकाबलों में उसे हार का सामना करना पड़ा था और Points Table में उसके चार अंक हो गए हैं। दिल्ली कैपिटल के नेट रन रेट की बात की जाए तो माइनस जीरो दशमलव नौ सात पाँच का है। IPL 2024 के सुपर फोर में क्वालिफाई करने के लिए दिल्ली कैपिटल को अपने बचे हुए सभी मुकाबले जीतने होंगे। अगर दिल्ली कैपिटल की टीम अपने बचे हुए सभी मुकाबले जीत जाती है तो आईपीएल सुपर फोर के लिए क्वालिफाई करेगी। IPL 2024 के Points Table में आठवें नंबर की टीम की बात की जाए तो किंग इलेवन पंजाब का नाम आता है। किंग इलेवन पंजाब की टीम ने IPL 2024 में अभी तक कुल पांच मुकाबले खेले हैं। किंग इलेवन पंजाब को दो मुकाबलों में जीत मिली है तो तीन मुकाबलों में उसे हार का सामना करना पड़ा है और Points Table में कुल उसके चार अंक हैं और इसका नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव एक नौ छह का है। IPL 2024 के Points Table में सातवें नंबर की टीम की बात की जाए तो सातवें नंबर पर मुंबई इंडियंस का नाम आता है, जिन्होंने अभी तक कुल पांच मुकाबले खेले हैं, जिसमें से दो मुकाबलों में जीत मिली है, जबकि तीन मुकाबलों में उसे हार का सामना करना पड़ा था और उसके Points Table में चार अंक हो गए हैं। उनका net run rate minus zero दशमलव जीरो सात तीन का है। Points Table में छठे नंबर पर गुजरात टाइटंस का नाम आता है, जिन्होंने छह मुकाबले खेले हैं, जिसमें से तीन मुकाबले जीते हैं जबकि तीन मुकाबलों में उसे हार मिली है। Points Table में उसके छह अंक हैं और उसका नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव छह तीन सात का है। दोस्तों IPL 2024 के पांचवें नंबर की बात की जाए तो पांचवें नंबर पर सनराइजर्स हैदराबाद का नाम आता है। सनराइजर्स हैदराबाद की टीम ने अभी तक कुल पांच मुकाबले खेले हैं, जिसमें से तीन मुकाबले में जीत मिली है तो दो मुकाबले में उसे हार का सामना करना पड़ा है और उसके Points Table में छह अंक हो गए हैं। और नेट रन रेट की बात की जाए तो प्लस जीरो दशमलव तीन चार चार का नेट रन रेट है।
है।
दोस्तों अगर IPL 2024 के Points Table में चौथे नंबर की बात की जाए तो चौथे नंबर पर लखनऊ सुपर जायंट्स का नाम आता है, जिन्होंने अभी तक IPL 2024 में कुल पांच मुकाबले खेले हैं, जिसमें से तीन मुकाबले में जीत मिली है जबकि दो मुकाबलों में उसे हार का सामना करना पड़ा है और उनके Points Table में छह अंक हो गए हैं। नेट रन रेट की बात की जाए तो प्लस जीरो दशमलव फोर थ्री सिक्स जो काफी अच्छा माना जाता है।
का है। है।
IPL 2024 के Points Table में तीसरे नंबर की टीम की बात करें तो तीसरे नंबर पर चेन्नई सुपर किंग का नाम आता है, जिन्होंने अभी तक IPL 2024 में कुल पांच मुकाबले खेले हैं, जिसमें से तीन मुकाबलों में जीत मिली है तो दो मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है और Points Table में उसके कुल छह अंक हैं।
है।
सीएसके के नेट रन रेट की बात की जाए तो प्लस जीरो दशमलव छह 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 का है। दोस्तों IPL 2024 के Points Table में दूसरे नंबर की टीम की बात की जाए तो दूसरे नंबर पर केकेआर का नाम आता है। केकेआर की टीम ने अभी तक IPL 2024 में कुल चार मुकाबले खेले हैं, जिसमें उन्होंने तीन मुकाबलों में जीत दर्ज की है जबकि उसे एक मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा था और Points Table में उसके कुल छह अंक हो गए हैं।
हैं।
केकेआर के नेट रन रेट की बात की जाए तो प्लस एक दशमलव पाँच दो आठ का है, जो कि काफी बेहतरीन माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, हम आपको बता दें IPL 2024 के Points Table में पहले नंबर की टीम की बात की जाए तो, तो पहले नंबर पर राजस्थान रॉयल्स का नाम आता है, जिन्होंने पांच मुकाबले खेले हैं, जिसमें से चार मुकाबलों में जीत मिली है जबकि एक मुकाबलों में उसे हार का सामना करना पड़ा था। IPL 2024 के Points Table में उसके आठ अंक हो गए हैं और उसका नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव आठ सात एक का है। दोस्तों आपको क्या लगता है IPL 2024 की वह कौन सी चार टीमें होंगी जो सुपर फोर के लिए क्वालिफाई करेंगी? कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय लिखना मत भूलिएगा। दोस्तों अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को हमारे सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को देखने के लिए दिल से धन्यवाद।